What's up guys, welcome back to the video. So आज के इस वाले वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे act 8.1.6 का कंप्लीशन, जो कि होगी नई वाली boss scytalis. एंड भले उसका नाम <laughs> आपको बोलना आता हो ना आता हो, बट black widow है तो जस्ट उसको हम लोग black widow ही बुलाएंगे। सो, यहाँ पर मैंने पाथ चूज़ किया है एक सॉर्ट ऑफ म्यूटेंट चैम्पियंस के लिए है, आ, मतलब सिर्फ और सिर्फ म्यूटेंट चैम्पियंस के लिए। एंड यहाँ पर बहुत ही अच्छा तरीके से पाथ है। अगर आप सही अमाउंट ऑफ मतलब क्या कहते हैं एग्जैक्टली राइट चैंपियन लेके जाओ ना तो और भी बहुत मज़ा आएगा आपको पाथ कंप्लीट करने में। सो, पाथ के ऊपर है Caltrops है, असिमिलेशन है, एस्केलेशन है, seeing red है एंड Coolant leak है। Coolant leak का मतलब कि आप यहाँ पर रोबोट चैंपियंस नहीं ला सकते, ठीक है। Seeing red का मतलब है कि आपको जो है आपके ऊपर नाइन्टी परसेंट जो है लेस ब्लीड डैमेज मिलेगा अगर आप म्यूटेंट चैंपियंस लेके जाते हो तो। ऑलराइट, कैल्स्ट्रॉ Caltrops है मतलब कि जैसे आप डैश बैक करोगे तो आपको जो है आपके ऊपर ब्लीड डिबफ अप्लाई होगा, वो जो है सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट तक का डैमेज करेगा, बट अगेन आप जो है नाइन्टी परसेंट लेस डैमेज ले सकते हो या तो फिर टोटली ब्लीड इम्यून हो सकते हो बिना कोई डैमेज लिए। वो कैसे थोड़ी देर में आगे जाके बताऊंगा, या तो फिर शायद ऑलरेडी आपको पता होगा। नेक्स्ट है एस्केलेशन एंड एसिमिलेशन। तो बेसिकली एस्केलेशन में ऐसा है कि एवरी सेकेंड जो है सामने अपोनेंट की फ्यूरीज जो है मिलती ही जाएंगी, आपको दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है ये फ्यूरीज हटाने का। तो बेसिकली आपको ट्राई ये करना है कि जितना हो सके उतना जल्दी फाइट को फिनिश करनी है, ठीक है। अब इसमें एक्चुअली चैंपियंस आपको ऐसे लेके जाने हैं जो डायरेक्टली ब्लीड इम्यून हो या तो फिर जो है ब्लीड रेजिस्टेंस हो। एंड ब्लीड इम्यून तो उससे भी बेटर रहेंगे क्योंकि जैसे ही ब्लीड इम्यूनिटी ट्रिगर होती है तुरंत ही आपको फ्यूरी मिलना स्टार्ट हो जाती है, आप एक्चुअल बड़ा सा डैमेज करना जो है स्टार्ट कर दोगे। सेम उसी जगह पे दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर आप अपोकलिप्स ले जाके किसी को हॉर्समैन बनाते हो तो सामने वाला चैंपियन मतलब जो हॉर्समैन वाला चैंपियन है वो ब्लीड से हंड्रेड परसेंट रजिस्टर हो जाएगा, मतलब कि उसके ऊपर सौ स्टैक्स भी लगा दोगे ना तो भी वो डैमेज नहीं लेगा। एंड then फिर वो बहुत लंबी तरीके से फाइट पर सर्वाइव कर सकता है एंड अगर उसको ब्लीड का फ़ायदा उठाना है तो वो उठा सकता है। सेकेंड चीज़ कि अगर आपका चैंपियन म्यूटेंट वाला चैंपियन ब्लीड इम्यून ना हो एंड स्टिल आपको फ़ायदा उठाना है तो बेसिकली जिस टाइम पर भी हमारे ऊपर ब्लीड डिबफ्स रहेंगे ना एंड then फिर हम लोग स्पेशल अटैक लॉन्च करते हैं तो हमारे ऊपर से वो ब्लीड प्यूरीफाई हो जाएंगे एंड then फिर हमको वो फ्यूरी मिलेगी। बट वो थोड़ा बहुत ट्रिकी हो सकता है, आ, तो उसके लिए मैं स्टिल रिकमेंड करूँगा कि डायरेक्टली ब्लीड इम्यून वाले चैंपियंस ले जाओ तो और भी बेहतर रहेगा। एंड then फिर आपको दो जगह पे अलग अलग ध्यान लगाना नहीं पड़ेगा, जस्ट एक ही चीज़ पे आप फोकस करके अपना एक्चुअल डैमेज कर लोगे। फिर then just उसके अलावा आपको सामने वाले चैंपियन को काउंटर करना है एंड that's it, मतलब ज़्यादा कुछ है नहीं क्योंकि ये ऑलरेडी नोड हम लोगों ने कैवेलियर इवेंट quest में देखे ही थे इसके प्रीवियसली भी, जहाँ पर हमको सिर्फ और सिर्फ जो है म्यूटेंट चैंपियंस लेके जाना पड़ता था एंड uh, क्या कहते हैं बायो हैजर्ड वाला नोड होता था। यहाँ पर Caltrops वाला है बट डेफिनेटली उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो मैं एक चीज़ डेफिनेटली रिकमेंड करूँगा, अपोकलिप्स तो लेके ही जाना, ये वाले पाथ पे जा रहे हो तो। Then फिर अपोकलिप्स के साथ जो है केबल केबल वाली सिनर्जी लेके जाना। अब ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको केबल को हॉर्समैन बनाना है कि नहीं बनाना है, ठीक है, क्योंकि केबल जो है ब्लीड इम्यून नहीं है। एंड जैसे ही वो ब्लीड अपने ऊपर स्टैकअप करना स्टार्ट कर देगा ना तो वो डेफिनेटली डैमेज लेगा एंड then फिर दिक्कत दे सकता है। बट अगर आप समहाउ उसको जो है हॉर्समैन बना देते हो एंड फिर भी आपके पास इनफ प्रोवेस बचता है कि आप scytalis को फाइट करने के लिए फुल्ली चार प्रोवेस वाला अपोकलिप्स लेके जा रहे हो तो ठीक ठाक रहेगा। एंड जैसे आप यहाँ पर क्या कहते हैं केबल को हॉर्समैन बना दोगे ना तो क्या है कि केबल ब्लीड से डैमेज नहीं लेगा एंड then फिर तुरंत ही आ, बहुत सारे ज़्यादा स्टैकअप्स करो ब्लीड के, स्पेशल अटैक लॉन्च करो एंड सारे के सारे कन्वर्ट हो जाएंगे फ्यूरी बफ के अंदर। एंड जैसे ही फ्यूरी बफ के कन्वर्ट हो जाते हैं उसके बाद अगर डैश बैक करोगे ना तो वो जो डीजनरेशन डैमेज है ना वो एक्चुअली बहुत ही बड़ा एंड नया वाला डैमेज रहेगा, जो एक्चुअल में फ्यूरीज मिलने के बाद वाला जो डैमेज है वो रहेगा। जैसे कि यहाँ पर अभी देख सकते हो कि red मैग्नेटो के पास दो फ्यूरीज है। अभी सेम मैं कंटिन्यूसली डैश बैक करता रहूँ ना तो देखो हर एक डैश बैक में मेरे को एक फ्यूरी मिलेगी। तो मैं जस्ट यहाँ पर उसको देख सकते हो तीन मिली, चार मिली एंड जैसे वो अपना स्पेशल अटैक लॉन्च करेगा ना तो उस टाइम पे मेरे पास बहुत सारा चांस है कि देख सकते हो यस, देखते ही देखते मैं डैश बैक करते करते सीधा दस तक पहुंच गया। तो ऐसे करके मेरे को बहुत ही शॉर्ट टाइम में फ्यूरीज मिल जाएंगी। एंड then फिर मेरा कोई भी दूसरा कोई डैमेज होगा, डैमेज ओवर टाइम वाले डिबफ्स, ब्लीड डिबफ अप्लाई हो रहा है, डीजनरेशन डिबफ, जो कोई भी डिबफ है तो वो मेरा एक्स्ट्रा इतना डैमेज करेगा। एंड ये टोटल कितना डैमेज है तो भाई थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी परसेंट जितना जो है एक्स्ट्रा डैमेज है। हर एक फ्यूरी जो है ऑलमोस्ट सेवन परसेंट तक का, I guess seven है या तो फिर थ्री पॉइंट फाइव परसेंट तक का जो है अटैक इंक्रीज करती है, if I am not wrong, let me see. So yeah हाँ थर्टी फाइव तक का जो है अटैक इंक्रीज करती है, तो तब जाके जो है थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी तक का थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी परसेंट तक का अटैक इंक्रीज मिलता है। एंड डेफिनेटली काफ़ी सिंपल है। स्टिल देख सकते हो मोल मैन के ऊपर जो है बहुत सारे लंबे लंबे जो है फ्यूरीज चल रही है। एंड ये फ्यूरीज का जो है ये नहीं है मतलब कि स्टॉप नहीं कर सकते आप उसको, जस्ट वो कंटिन्यूसली चलता ही जाएगा चलता ही जाएगा जब तक कि आप उसको फिनिश ऑफ ना कर दो, नॉकआउट ना कर दो। बट अगेन जैसे कि मैंने बताया इस पूरे के पूरे quest में आपको ट्राई यही करना है कि जितना हो सके उतना जल्दी फाइट फिनिश ऑफ करने की ट्राई करनी है। एंड उसके अलावा फिर वाइट मैग्नेटो भी मेरे को ऐसा लगता है जो आपको लेके जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जबैरी पैंथर है ना वो थोड़ी बहुत ट्रिकी रहेगी, मोल मैन है वो भी थोड़ा बहुत ट्रिकी रहेगा, स्टन डिबफ्स जो है अपने ऊपर से श्रग ऑफ कर सकता है। एंड then फिर एक और चैंपियन जैसे कि यहाँ पर नेक्स्ट वाली चैंपियन देखेंगे हम लोग अमेरिका शावेज है। अभी अमेरिका शावेज ना ऑलरेडी बहुत ही अनोइंग है क्योंकि उसको हैवी अटैक लॉन्च नहीं करने देना है, देन फिर वो पावर गेन करेगी, वो उसके स्पेशल अटैक जो अनब्लॉकेबल है, ये है वो है, बट मेरे पास ऑप्शन था नहीं। एंड ये वाला मेरा केबल सिक्स स्टार रैंक वन का ही है स्टिल, अभी भी उसको मैंने रैंक टू पर भी नहीं लेके गया, बट स्टिल वो पूरी की पूरी जो है फाइट फिनिश ऑफ कर सकता है। तो मैं अपने केस में क्या करता हूँ कि सबसे पहले जो है नॉर्मल फाइट करने की जाता हूँ, मतलब कि पैरी करता हूँ, उसको अटैक करके जो उसको कॉर्नर में लेके जाने की ट्राई करता हूँ। उसके बाद मैं अपने पावर मीटर जो है बिल्डअप करता हूँ, ऑलमोस्ट एस पी वन के ऊपर तो बिल्डअप करता ही हूँ। एंड देन फिर मैं क्या करता हूँ, कंटिन्यूसली डैश बैक करूँगा। सेम देखना ध्यान से, अभी मैं क्या करूँगा कि उसको थोड़ा बहुत अटैक करके उसको उसके कॉर्नर में पुश करूँगा ताकि एटलीस्ट मेरे पास जो है जगह बचनी तो चाहिए डैश बैक करने के लिए। एंड अभी मेरे पास वन बार ऑफ पावर है। सबसे पहले मैं अमेरिका शावेज का एस पी अटैक बेट करूँगा, जैसे ही वो लॉन्च करे एंड देन फिर लॉन्च कर देती है, मैं कंटिन्यूसली डैश बैक करूँगा, ऑलमोस्ट एट फ्यूरीज तक हो जाती है। अब क्या है कि अब मैं मेरा कोई भी डिजनरेशन डैमेज अप्लाई होता है ना तो सारा का सारा ये नया वाला डैमेज होता है। देख सकते हो ऑलमोस्ट फोर्टीन हंड्रेड जितना वो डैमेज ले रही है एक ही डैश बैक में, या तो फिर जो है सपोज मान लो थाउजेंड या तो फिर फोर्टीन हंड्रेड जितना जो है एक डिजनरेशन डिबफ से डैमेज ले रही है। अब अगेन इस इस पूरी वाली फाइट में दिक्कत यही थी कि केबल जो है वो आम, क्या कहते हैं कि ब्लीड इम्यून नहीं था। अगर ब्लीड इम्यून या तो फिर ब्लीड रेसिस्टेंस भी होता तो फाइट तो और जल्दी से जो है ख़त्म हो जाती। And on top of that अगर मेरा केबल सिक्स स्टार रैंक टू या तो फिर रैंक थ्री होता तो जस्ट केबल एंड अपोकलिप्स ये दो ही चैंपियन इनफ रहते पूरा का पूरा पाथ कंप्लीट करने के लिए। मेरे को दूसरे कोई चैंपियन की ज़रूरत ही नहीं पड़ती क्योंकि केबल डैमेज ही इतना सारा करता है। सो या एक और वो एक चैंपियन था कलोसस एक है ऐसा चैंपियन है जो डेफिनेटली आप चूज़ कर सकते हो। एंड स्टिल अगर दूसरे आपको चैंपियन कोई लेके जाने हो जो आपको म्यूटेंट क्लास में ब्लीड इम्यून जैसे दिखे तो डेफिनेटली आप आइसमैन को लेके जा सकते हो, राइट, क्योंकि वो भी ब्लीड इम्यून है डायरेक्टली, तो सिर्फ और सिर्फ डैश बैक करने से ही आपको फ्यूरी मिल जाएगी। तो वैसे वाले चैंपियंस लेके जाओ, जैसे कि कोलोसस मैंने एक और बताया था, डोमिनो को भी लेके जा सकते हो क्योंकि वो अपने ऊपर से डिबफ हटा देती है। एंड देन फिर आई गेस सौरन को भी लेके जा सकते हो क्योंकि वो नाइन्टी परसेंट ब्लीड रेजिस्टेंस रेजिस्टेंट है, तो वाई नॉट उसको भी लेके जा सकते हो। uh, उसके अलावा लेट मी सी कौन सा ईजी रहेगा एंड कौन सा एक्चुअली बहुत ज़्यादा डैमेज कर सकता है। I mean at the end मतलब स्पेसिफिकली अगर चूज़ ना करो ना तो भी जस्ट आप अपोकलिप्स को ले जाके किसी को भी हॉर्समैन बना दो तो वो ऑलरेडी ईजी रहेगा कंपेयर टू कोई भी एक ब्लीड इम्यून चैंपियन चूज़ करना। But again white Magneto, Omega Red, Colossus, तो ये सारे चैंपियंस बहुत ही ईजी रहेंगे ये वाले पाथ को कंप्लीट करने के लिए। सेकंड चीज़ की मैं जो है ट्राई कर रहा था कि कलोसस की ना हेल्थ बचा के रखूँ <laughs> क्योंकि मेरे को ना उसको उसके ऊपर यूज़ करना था, क्या कहते हैं कि boss के लिए। बट अनफॉर्चुनेटली नेक्स्ट वाली फाइट जो है मेरे को मदद ऐसा करने में रोक देती है।
क्योंकि नेक्स्ट वाली फाइट है यहाँ पर वाइट मैग्नेटो के साथ। एंड अगर ध्यान से देखोगे तो सारे के सारे टीम वाले चैंपियंस जो है मेरे टोटली क्या कहते हैं कि भाई मेटल चैंपियंस है। इवन केबल भी जो है शायद मेटल चैंपियन ही है, क्योंकि वो Cable no doubt hero champion है, बट उसका हाथ शायद मेटल वाला है ना, तो उसको मेटल का टैग दे दिया, ऐसा कुछ है। तो डेफिनेटली वो उसको भी मैं नहीं ले जा सकता था क्योंकि ऑलरेडी उसकी हेल्थ बची नहीं है। तो मैं सोचा कि छोड़ो कोई बात नहीं, कोलोसस को ही लेके जाते हैं। तो कोलोसस थोड़ा बहुत अच्छा तो है, क्योंकि अगर कोलोसस की कोई एबिलिटी एक्यूरेसी रिडक्शन करने की ट्राई करता है तो हम सभी को पता है कि उसको ज़्यादा पावर गेन मिलती है। उसके नॉर्मल जो बेसिक हिट्स जो है वो ज़्यादा डैमेज तो करते ही है, बट ज़्यादा पावर गेन देते हैं। मतलब कि ऑलमोस्ट दो तीन कॉम्बो में आप आराम से एस पी टू तक पहुंच जाओगे एंड then फिर आप कंटिन्यूसली ज़्यादा डैमेज करोगे। तो जस्ट मैंने वही चीज़ किया। अगेन आपको अगर वाइट मैग्नेटो का एस पी वन इवेट करना नहीं आता तो डेफिनेटली डायरेक्टली आप जो है उसको पुश कर सकते हो उसके एस पी टू तक। बट अगेन आपको थोड़ा बहुत वो खेलना आना चाहिए कि भाई आपको कैसे एस पी वन से उसको एस पी टू तक पुश करना है, जिसकी वजह से आपको जो है ज़्यादा डैमेज ना लेना पड़े। बट अगेन यहाँ पर देख सकते हो थोड़ा बहुत मैं ब्लॉक डैमेज तो ले ही रहा हूँ, बट अगेन अभी और दूसरा क्या कर सकते हैं। अभी मेरे को एक्चुअली ना यहाँ पर एस पी टू लॉन्च करना था, बट मेरे को ब्लॉक डैमेज में इतना सारा ये हुआ कि भाई मेरी पावर मीटर मिली कि तुरंत ही मैं जो एस पी थ्री पर पहुँच गया। एंड यहाँ पर बहुत ही कम हेल्थ बची है एंड ऑलमोस्ट यहाँ पर फिफ्टी परसेंट हेल्थ बची है यहाँ पर वाइट मैग्नेटो की। तो मैं सोच रहा था कि यार वेस्ट ना हो जाए चैंपियन तो अच्छा है। तो <laughs> इस वाले पॉइंट पे मैं एक्चुअली थोड़ा बहुत सीरियस खेलना स्टार्ट कर देता हूँ कि भाई इंटरसेप्ट करता हूँ, ये करता हूँ, वो करता हूँ। लकीली सिक्स परसेंट हेल्थ के बाद भी मैं एटलीस्ट पैरी ले सकता हूँ, पैरी डैमेज, एंड then फिर मेरे पैरीज अप्लाई भी हो रही है, क्योंकि मेरे पास देख सकते हो वाइट मैग्नेटो का हाँ मैग्नेटाइज वाला डीबफ अवेलेबल है, मतलब पैसिव अवेलेबल, जिसकी वजह से मेरी एबिलिटी एक्यूरेसी रिडक्शन भी जो है कम हो रही है। क्योंकि अगर आ, कम ना होती तो सारी पेरिस जो है मैं कर पाता, बट अगर कम है तो इसलिए जो है थोड़े बहुत मिस हो रहे थे बीच में। एंड यस, ऐसे करके हम लोगों ने सिंपली सारी की सारी फाइट जो है फिनिश ऑफ कर दी। एंड then फिर हम लोग जो आएंगे यहाँ पर boss के लिए। बट अगेन boss के लिए, boss के पास जाने से पहले कोई भी आपको स्पेसिफिक चैंपियन लेके जाने की ज़रूरत नहीं है most of the time fight करने के लिए। बट एक चैंपियन जो है डेफिनेटली मैं अपनी तरफ से रिकमेंड करूंगा कि आप लेके जाओ, जो कि यहाँ पर सिलेक्शन वाला नोड है। यहाँ से आप कोई भी एक ऐसा चैंपियन लेके जाओ जो जिसके पास नेचुरली प्रोवेस डिबफ्स अवेलेबल हो, प्रोवेस डिबफ्स या तो फिर प्रोवेस पैसिव, ठीक है। तो वो सिलेक्ट कर लो एंड then फिर हम लोग जो है आगे boss के बारे में बात करेंगे।
Okay so time for the boss now. So boss fight जो है मैं <laughs> बहुत ही जल्दी से जो है मेरी एक्चुअल फाइट ख़त्म हो चुकी थी, ऑलमोस्ट चार मिनट में ख़त्म हो चुकी थी। तो चार मिनट में ये वीडियो समझाना मतलब एटलीस्ट बहुत boss फाइट जो है समझाना इतना डिफिकल्ट मतलब जो है इतना इजी नहीं रहेगा। तो मैं जो है आपको जस्ट फाइट स्टार्ट होने से पहले दो तीन चीज़ें बता देता हूँ जो कि कंपलसरी आपको boss फाइट में एंटर करने से पहले एटलीस्ट आपको मालूम होनी चाहिए, ठीक है। एंड ये सारी की सारी चीज़ें जो है आपको टेक्स्ट के फॉर्म में ऊपर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रही होगी। तो सबसे पहली चीज़ है कि भाई कॉम्बो जो है फिनिश मत करना मीडियम अटैक से, मतलब कि medium triple light medium use मत करना, क्योंकि जैसे ही दूसरा वाला मीडियम यूज़ करते हो तो scytalis जो है वो इवेट कर सकती है। तो उसकी जगह पर मैं अपनी तरफ से रिकमेंड करूँगा कि मीडियम चार बार लाइट अटैक यूज़ करो एंड डेफिनेटली उसका फ़ायदा भी उठा सकते हो, बट मैं अपनी तरफ से अभी के लिए रिकमेंड करूँगा कि जस्ट मीडियम एंड चार बार लाइट करो। एंड then हर एक boss की तरह इसके भी चार अलग अलग फेसेस है। तो फेज़ वन कहाँ से कहाँ तक होगा, तो भाई हंड्रेड परसेंट से लेके एटी वन परसेंट तक की हेल्थ के लिए होगा। उसमें फिर आपको सिर्फ और सिर्फ जो है मेनली एस पी वन ही बेट करना है। अगर आप एस पी वन बेट करते हो तो उस वाले स्पेशल अटैक के अंदर ही आपको वो जो ट्रैप है वो दिखेगा। उसके बाद फिर जो है ट्रैप सेट होने में जो है टाइम लगता है, तो एस पी फर्स्ट वाले फेज़ में सबसे कम टाइम लेता है, ट्रैप को सेट होने में ऑलमोस्ट एक डेढ़ सेकंड ही लेता है। तो जस्ट आपको ट्रैप वो, आ, वो लगा देगी, थोड़ी देर में सेट हो जाएगा एंड then फिर आप उसको पुश करने के लिए रेडी रहोगे। देन फिर ये चीज़ आती है कि उसको एक्चुअल में डैमेज कैसे करना है, तो भाई scytalis को उसके अपने वाले ट्रैप में पुश करना है। एंड पुश कैसे करना है कि हमारे पास फर्स्ट वाले फेज़ में तीन ऑप्शंस है कि भाई नॉर्मल अटैक करके पुश कर सकते हो, हैवी अटैक करके पुश कर सकते हो, या तो फिर जो है आप स्पेशल अटैक यूज़ करके पुश कर सकते हो। ये तीनों ऑप्शंस अवेलेबल है। राइट, जस्ट सिंपल फेज़ है, जैसे आप उसकी एटी परसेंट हेल्थ तक पुश कर दोगे फर्स्ट वाला फेज़ कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फेज़ नंबर टू जो कि है एटी परसेंट से लेके फोर्टी वन परसेंट वाली हेल्थ तक। उसमें क्या है कि आपको एस पी वन की जगह एस पी टू बेट करना है, जहाँ से आपको एक्चुअल ट्रैप सेट होने के मौका मिलेगा। ऑलराइट, इस वाले उसमें जो है फर्स्ट वाले से थोड़ा ज़्यादा टाइम लेगा ट्रैप सेट होने में। एंड जैसे ही जैसे हम लोग आगे वाले फेज़ में जाते जाएंगे ना तो ट्रैप को सेट होने में और भी ज़्यादा टाइम लगेगा, मतलब कि हमारे गलतियाँ होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ओके, तो वो होगा। एंड देन फिर इस वाले फेज़ में आपको scytalis को उसके ट्रैप में पुश करना है, बट आपके पास सिर्फ दो ही ऑप्शंस अवेलेबल है, हैवी अटैक एंड देन फिर स्पेशल अटैक। नॉर्मल अटैक से अब अभी जो है scytalis को उसके ट्रैप में पुश नहीं कर सकते, आप खुद ट्रैप हो जाओगे। तो जस्ट मेक श्योर करना heavy attack and special attack. Then आती है फेज़ नंबर थ्री जो कि है फोर्टी परसेंट से लेके सिक्स परसेंट तक की हेल्थ में। यहाँ पर क्या है कि भाई अभी ट्रैप को सेट होने का टाइम और भी लंबा हो चुका है। एंड अगेन हम लोग जो है एस पी वन वाले बीटिंग मूवमेंट में चले जाएंगे, phase one, phase two, phase three and phase four. तो इसमें भी बेट एस पी वन है, उसमें फेज़ टू में एस पी टू था, अगेन फेज़ थ्री में जो है एस पी वन हो जाएगा। ऑलराइट, एंड इस वाले फेज़ के अंदर भी अगेन आपके पास heavy attack and S P attack से बेट करने का मौका है कि भाई आप जस्ट उसको हैवी अटैक या तो फिर एस पी अटैक यूज़ करके उसके ट्रैप में उसको फंसा दो। देन लास्ट वाला फेज़ यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि है phase four and five percent से लेके ज़ीरो परसेंट तक के हेल्थ में। अभी इसके प्रीवियस वाले जो भी फेजेस थे ना, वहाँ पर कैसा था कि भाई उसको ट्रैप में फिक्स करा दो एंड देन हम बहुत बड़ा सा डैमेज करते थे जहाँ पर उसकी मैक्सिमम हेल्थ चली जाती थी। वैसा अभी ये लास्ट वाले फेज़ में नहीं होगा। आपका एक्चुअल डैमेज तभी अवेलेबल आप कर पाओगे जब उसका आर्मर जो ब्रेक जो है वो हो जाएगा, मतलब उसका आर्मर परसेंटेज जो है हंड्रेड से जाके ज़ीरो हो जाएगा। एंड वो कैसे करना है, अगर आपके पास प्रोवेस डीबफ्स है या तो फिर प्रोवेस पैसिव्स है तो आप एक्चुअली में आपके स्पेशल अटैक्स जो है ज़्यादा डैमेज करेंगे एंड देन फिर वो उसका शील्ड का परसेंटेज जो है कम करते जाएंगे, हंड्रेड से एटी, सिक्सटी, सेवेंटी जो भी है वो कम करते करते ज़ीरो परसेंट तक, जब तक कि वो नॉकआउट नहीं हो जाती। And one of the most important चीज़ कि आप इस वाले फेज़ में सिर्फ और सिर्फ स्पेशल अटैक यूज़ करके ही उसको ट्रैप में फंसा सकते हो। हैवी अटैक भी इस बार जो है काम नहीं करेगा, जैसे ही हैवी अटैक लॉन्च करने जाओगे वो तुरंत ही इवेट कर लेगी। तो ये दो तीन जो भी मैंने चीज़ें बताई ये डेफिनेटली आपको मालूम होनी चाहिए। अब हम लोग जो है एक्चुअल फाइट स्टार्ट करेंगे कि भाई देखेंगे मैंने कैसे खेला था। एंड डेफिनेटली थोड़ा बहुत जो है दिक्कत दे सकता है कि भाई आ, क्या चल रहा है क्या नहीं, क्योंकि फर्स्ट वाला फेज़ मेरा बहुत ही जल्दी से जो है फिनिश ऑफ हो गया था। सबसे पहली चीज़ मेरे को ऐसा लगी थी कि हरक्यूलिस जो है यहाँ पर रैम्प अप नहीं है। अभी मेरे को ऐसा लगा कि यार रैंप अप नहीं है तो बेकार में शायद मेरे को कम डैमेज ना करना पड़े ये वो, बट मैं थोड़ा बहुत जो है स्टार्टिंग में मार भी खा लेता हूँ <laughs> क्योंकि यहाँ पर scytalis जो है इतनी अग्रेसिव नहीं थी या तो फिर जो है वो मेरे <laughs> क्या कहते हैं डैश बैक्स में खेल नहीं रही थी। देखते ही देखते <laughs> ऑलरेडी मेरी सेवेंटी परसेंट हेल्थ लूज़ हो चुकी है, बट कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी यहाँ पर देख सकते हो पीछे ट्रैप सेट हो चुका है। मैं क्या करूँगा, एस पी वन लॉन्च करूँगा, उसको अपने ट्रैप में फंसा दिया, बूम। अब यहाँ पर जस्ट मेरे को डैमेज करते रहना है, करते रहना है। उसके ऊपर रूट पैसिव अवेलेबल है, पैसिव स्टन अवेलेबल है, ठीक है। ऐसा डैमेज किया। अगेन वो जो नंबर वन लिख रहा है ना, मतलब वन लिखा हुआ आ रहा है ना, वहाँ पर क्या है कि भाई हम, हम लोग वहाँ पर एस पी वन ही वेट करना है जहाँ से वो ट्रैप सेट करेगी। राइट, फर्स्ट वाला फेज़ वहाँ पर ख़त्म हो गया, एटी परसेंट तक की हेल्थ जो है स्टार्ट होगी यहाँ से। अभी यहाँ पर अगेन देख सकते हो कि टू नंबर लिखा है, मतलब कि उसका एस पी टू वेट करना है, उसी के अंदर ट्रैप अवेलेबल होगा। अगर वो गलती से एस पी वन भी लॉन्च कर देती है ना, तो होगा क्या कि वहाँ पर आपको ट्रैप दिखेगा नहीं, आपको वापस जो उसको एस पी टू पर ही पुश करना का, करने की मौका मिलेगा, मतलब पुश करना पड़ेगा। एंड देन फिर जैसे ही वो ट्रैप सेट हो जाता है, ट्रैप एक्टिव लिखा हुआ आ जाता है, हैवी अटैक से मैंने उसको पुश किया एंड यस यहाँ पर आपको जो है जस्ट डैमेज करना है। आप एस पी थ्री वाला भी डैमेज कर सकते हो, बट एस पी थ्री शायद लॉन्च करके उसको ट्रैप में पुश नहीं कर सकते, ऐसा समथिंग कुछ है, बट मेरे को मालूम नहीं है। बट या हम लोग बहुत ही जल्दी उसका सेकंड वाला फेज़ भी फिनिश ऑफ कर देते हैं। अब हम लोग थर्ड फेज़ में ऑलरेडी एंटर कर चुके हैं फोर्टी परसेंट वाले हेल्थ के साथ। अगेन वन नंबर लिखा है तो मतलब एस पी वन वेट करना है। एस पी वन में जस्ट ये लास्ट वाला जो हिट है वो फेंक के मारती है, वो जस्ट देख लेना। अब देखो ट्रैप को सेट होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है, तो यही चीज़ है यहाँ पर ही मेनली बहुत सारे लोगों की जो एक गलती हो जाती है कि भाई डैश बैक करने में एंड आगे पीछे करने में बहुत सारा प्रॉब्लम हो रहा है। एंड यहाँ पर मैं जस्ट वेट करूँगा एंड then फिर मैं अपना एस पी वन लॉन्च करूँगा। बट <laughs> अनफॉर्चुनेटली वो डेफिनेटली इवेट कर लेती क्योंकि यहाँ पर मेरे को जो है एक्चुअली शायद एस पी अटैक यूज़ करना था, आई मीन क्या कहते हैं हैवी अटैक यूज़ करना था, बट मैंने गलती कर दी थी। तो सेम चीज़ अगेन हम लोग जो है एस पी वन का ये वेट करवाएंगे एंड वेट करूंगा जब तक कि मैं ट्रैप सेट नहीं हो जाता। येस, अभी ट्रैप सेट हो चुका है, मैं पैरी करूंगा एंड बूम, यहाँ पर मैंने एस पी अटैक लॉन्च किया एंड येस, अभी वो ट्रैप सेट हो गई है। अभी हम लोग जो है एक्चुअल में बहुत ही बड़ा खासा डैमेज करेंगे, थ्री हंड्रेड थाउजेंड जितना <laughs> जो है डैमेज हो रहा है हमारे एक हैवी अटैक के अंदर। सो लास्ट वाला हिट पता नहीं मैंने अभी कितना देखा था, अगेन थोड़ा स्लो करके देखना पड़ेगा। लास्ट वाला फेज देख सकते हो कि अभी वो हंड्रेड जैसा नंबर दिख रहा है, वहाँ पर उसकी ना प्रोटेक्शन दिख रहा है कि वो अभी हम लोग नॉर्मल डैमेज नहीं कर पाएंगे, हमको हंड्रेड वाला नंबर है कम करना है। एंड कम कैसे होगा देख सकते हो, हरक्यूलिस के पास प्रोवेस बफ्स है। अब ये प्रोवेस बफ्स कहाँ से है कि जैसे ही हम लोगों ने scytalis को उसके ट्रैप में फंसाया था ना, तो उससे हमको प्रोवेस मिल रहे थे। तो ये एक तरीका है उसको डिफीट करने का। सेकंड ऑप्शन ये है कि आप डायरेक्टली ऐसे चैंपियन लेके जाओ जिसके ऑलरेडी पास, उसके पास मतलब ऑलरेडी जो है प्रोवेस बफ्स अवेलेबल है। अभी खुद की एबिलिटी से आ रहे हो, सिनर्जी से आ रहे हो या तो फिर कहीं से भी। तो इसीलिए आपने देखा होगा कि प्रोफेसर एक्स, आई मीन क्या कहते हैं, अपोकलिप्स जो है बहुत ही यूजफुल है इस वाले फाइट के अंदर, क्योंकि अपोकलिप्स के पास खुद के चार प्रोवेस है। अगर आप चार परसिस्टेंट चार्जेस के साथ एंटर करते हो तो देख सकते हो कि जैसे मैं एंटर करूंगा ऑलरेडी मेरे पास चार प्रोवेस है, आ, नंबर टू लिखा है, मतलब कि मेरे को एस पी टू बेट करना है। एंड जैसे कि मैंने यहाँ पर मीडियम अटैक वाला एंड किया था तो वो इवेट कर रही है। तो अगेन हर बार इसको ध्यान रखना एंड सिर्फ और सिर्फ जो है लाइट अटैक यूज़ करने की ट्राई करना। अगेन यहाँ पर हम लोग जो है देख सकते हो कि उसने एस पी वन यूज़ किया, बट इस वाली जगह पे वो ट्रैप सेट नहीं होगा क्योंकि एक्चुअल वहाँ पर नंबर क्या लिखा है, टू है, तो इसलिए हमको जो है एस पी टू ही वेट करना पड़ेगा। एंड वो कंटिन्यूसली यहाँ पर दो बार जो है एस पी वन ही लॉन्च करी है। तो मेरे को अगेन थोड़ा बहुत ये हो रहा था कि भाई चलना है, मेरे को एस पी टू पे हिट करना है तेरे को, तो मेरे को जो है पीछे लेके जाना पड़ेगा। सो हम लोग उसको एक एस पी अटैक लॉन्च करते हैं, बट देख सकते हैं इस बार थोड़ा भी जो है बड़ा सा डैमेज कहीं पर भी देखने को नहीं मिल रहा है। बट लकीली अब इसकी प्रोटेक्शन देखो, नंबर वो जो है फाइव पर चला गया, क्योंकि मेरे पास जितने भी प्रोवेस थे उसकी वजह से वो, अ, प्रोटेक्शन जो है हट गई है उसकी, अ, जो भी नंबर था उसका परसेंटेज था, शील्ड वाला परसेंटेज। एंड then just मेरे को अभी क्या करना है, यहाँ पर scytalis को उसके ट्रैप में पुश करना है। वेट करूँगा जब तक कि वो ट्रैप सेट हो एंड then तुरंत ही एक एस पी अटैक लॉन्च करूँगा। बूम, यहाँ पर बहुत सारा डैमेज करेंगे। अगेन तीन परसेंट तक की हेल्थ बची है, अभी भी थोड़ा बहुत रूट अवेलेबल है, वो पैसिवली स्टन है एंड समहाउ मैं उसको सर्वाइव कर जाता हूँ। लास्ट के तीन परसेंट हेल्थ बची है। अगेन एक और मेरे को एस पी टू वेट करवाना पड़ेगा।
यस फाइव सिक्सटी फाइव है तो थोड़ा बहुत जो है मेरे को दिक्कत दे रहा था कि भाई मेरा डैमेज जो है इनफ नहीं हो रहा था। तो ये वाला बहुत ही क्लोज हो जाता है कि भाई वो उसका ट्रैप जस्ट आगे ही सेट हुआ है। <laughs> तो मेरे को दो बार एग्जैक्टली एक ही जगह पे मेरे को पैरी करने की ज़रूरत पड़ी। एंड then जैसे ही एक हिट करता हूँ एस पी अटैक लॉन्च करता हूँ एंड then फिर हम लोग उसको ट्रैप में सेट कर देते हैं। बूम बूम दो हिट्स एंड यहाँ पर फाइट ऑलमोस्ट खत्म हो गई। एक last heavy attack that's it वो लास्ट वाला हिट अगर ध्यान से देखोगे ना तो फोर्टी वन थाउज़ेंड तक का जो है ब्लीड डैमेज हमने किया। बट अगेन ये वाला जो है डेफिनेटली बहुत ही डिटेल्ड वर्जन नहीं है ये वीडियो का बट जितना हो सके उतना मैंने एक्सप्लेन करने की ट्राई की है। एंड या ऐसा करके आप जो है scytalis boss को डिफीट कर सकते हो एंड ऐसा करके आप जो है अपनी एटलीस्ट कंप्लीशन कर सकते हो। exploration वाली एग्जैक्टली सेम टू सेम चीज़ें करनी है बट exploration में जो है एक सेपरेट नोट्स भी होंगे वहाँ पर, जो भी उसके scytalis के नोट्स है तो वो जस्ट देख कर जाना। सो या इतना सा था ये वीडियो एंड होपफुली अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना एंड अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।